नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कीपैड फोन से blacklist से नंबर कैसे निकाला जाता है। किसी का नंबर अगर blacklist में डाल दिया जाता है तो फिर उसको कैसे हम रिमूव करेंगे, कैसे उसको डिलीट करेंगे। फिर अगर जरूरत पड़ने पर किसी का नंबर अगर blacklist में डालना हो तो कैसे डालेंगे, ये दोनों तरीका आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों ये आईटेल कंपनी का ace mobile है। किसी फोन में आईटेल लिखा हुआ रहता है, किसी फोन पे ए सी ई लिखा हुआ रहता है। तो इस फोन से किसी का नंबर blacklist से कैसे हम डिलीट करेंगे और किसी नंबर को फिर से blacklist में अगर डालना हो तो कैसे डालेंगे, दोनों तरीका आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हो कुछ नंबर है मेरे पास जो blacklist में चल गया, उधर से कॉल नहीं आ पा रही है और उधर जो बंदा मेरे पास कॉल कर रहा है उसको सिर्फ व्यस्त बता रहा है, तो उसको कैसे डिलीट करेंगे। तो डिलीट तो blacklist से नंबर को डिलीट करने के लिए, रिमूव करने के लिए सबसे पहले आपको मेनू में आ जाना है। मेनू में आने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग का, तो सेटिंग को ओपन करना है। यहाँ पर एक नंबर पर आपको फोन सेटिंग मिलेगा और दो नंबर पे कॉल सेटिंग मिलेगा। तो स्क्रॉल डाउन करके कॉल सेटिंग को सेलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद बीच वाला से ओके कीजिएगा। तो यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है, तो यहाँ blacklist का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो बीच वाला से प्रेस कीजिएगा तो फिर से यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेगा। दो ऑप्शन मिलेगा तो यहाँ एक नंबर पर blacklist से ऑप्शन है, तो यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो कि कुछ नंबर blacklist में ऐड है। इसको हम डिलीट कैसे करेंगे, तो किसी एक नंबर पे सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद ऑप्शन वाला बटन को दबाइए और स्क्रॉल करते हुए नीचे की तरफ आइए। यहाँ तीन नंबर पर आपको डिलीट का ऑप्शन मिलेगा, तो इसको बीच वाला से प्रेस कीजिए, फिर से बीच वाला दबाइए, दो बार दबाइएगा बीच वाला तो ये ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर बहुत ज्यादा नंबर, अगर एक एक नंबर को आप डिलीट कीजिएगा तो बहुत ज्यादा टाइम लगेगा, लेकिन हम चाहते हैं कि नहीं दो सेकंड में सभी नंबर को डिलीट कर दे, तो उसके लिए किसी एक नंबर पे सेलेक्ट कीजिए, ऑप्शन वाला बटन को दबाइए और स्क्रॉल डाउन कीजिए। स्क्रॉल डाउन करते नीचे आइएगा तो यहाँ छह नंबर पर आपको मिलेगा डिलीट ऑल का ऑप्शन, तो बीच वाला को दबाइए। यहाँ से आपको ओके का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ कैंसिल का, तो ये बटन दबा दीजिएगा तो कैंसिल हो जाएगा और ये वाला बटन दबाइएगा तो ओके हो जाएगा। आपके फोन की blacklist में जितना नंबर था सभी यहाँ से डिलीट हो गया। लेकिन इतना ही डिलीट करने से नहीं होगा, आपको एक बार बैक आना है। तो फिर से आपको दूसरा वाला ऑप्शन मिलेगा blacklist सेटिंग, तो blacklist सेटिंग पाना है। उसके बाद यहाँ से ओके करना है। यहाँ पे देखिएगा दोनों पर टिक लगा होगा, तो इसको दोनों को अनटिक करना है। बीच वाला से प्रेस कीजिएगा, फिर स्क्रॉल डाउन कीजिएगा और बीच वाला से फिर से प्रेस कर दीजिएगा। तो इस दोनों को आप अनटिक रखिएगा, तभी आप किसी का मोबाइल में किसी का फोन आ पाएगा। तो ये दोनों को अनटिक करना है और blacklist से जितना नंबर है सभी को इस तरह हटा देना है। तो इस तरह हटा देंगे। यहाँ से फिर से हम बैक आ जाते हैं। तो दोस्तों अब दूसरा तरीका हम आपको बताएंगे किस तरह आप किसी का नंबर blacklist से हटा सकते हो। तो यहाँ से बैक आ गए, कॉलिंग वाला बटन को दबाते हैं।
और किसी का नंबर अगर blacklist में डालना हो तो कैसे डालेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम देख सकते हो फर्स्ट नंबर यहाँ लास्ट में इकतालीस है, इस नंबर को हम blacklist में डालना चाहते हैं तो उसके लिए ऑप्शन वाला बटन ऑप्शन वाला बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करते नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हो आपको एक ऑप्शन मिलेगा छह नंबर पर एड टू blacklist. तो छह नंबर पर आपको इस तरह सेलेक्ट कर लेना है, बीच वाला से प्रेस कीजिएगा। उसके बाद open all setting add to blacklist, तो यहाँ से ओके कर देना है। जैसे ओके कीजिएगा तो ये नंबर blacklist में ऐड हो गया। अगर यहीं से रिमूव करना है इस नंबर को तो इस नंबर पे सेलेक्ट कीजिएगा। जैसे इस नंबर पर चलिए हम सेलेक्ट करते हैं, फिर से ऑप्शन वाला बटन पे क्लिक करते हैं और स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की तरफ हम आएंगे तो छह नंबर पर देख सकते हैं remove from black list. First number जब हम ऑप्शन लाए थे तो छह नंबर पर एड टू blacklist का ऑप्शन आ रहा था। अब दोबारा वो blacklist में चल गया है तो आपको ऐड करने के लिए नहीं बोलेगा, आपको रिमूव करने के लिए बोलेगा। तो यहाँ देख सकते हो रिमूव फ्रॉम blacklist, तो दोबारा यहाँ से बीच वाला से प्रेस कीजिएगा, यहाँ बीच वाला तो ये रिमूव हो जाएगा ये नंबर। तो इस तरह दो तरीका से आप किसी का नंबर blacklist से रिमूव कर सकते हो और किसी का blacklist में आप ऐड कर सकते हो। तो इस तरह आईटेल का मोबाइल या ace mobile में आप blacklist से किसी का नंबर रिमूव कर सकते हो, ऐड कर सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई हो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।